नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ matar ke chole और ये इतने गज़ब के लगते हैं ना मतलब आप सोच भी नहीं सकते कि ये जो सफ़ेद मटर आता है इसकी इतनी बढ़िया रेसिपी भी बन सकती है। अब ये matar ke chole आप kulchha, नान, रोटी, पराठे, चावल इतनी सारी चीज़ों के साथ ले सकते हैं। तो एक कप मैंने ये सफ़ेद मटर को रात भर भिगो के रख दिया था। आप चाहे तो दिन के छः सात घंटे भी पानी के अंदर भिगो सकते हैं। उसके बाद गैस को ऑन करके कुकर रख दिया है, भिगोए हुए ये मटर डाल दिए हैं, साथ ही साथ दो से तीन ग्लास पानी डाल दिया है। इसी के साथ एक कटा हुआ प्याज और एक कटा हुआ टमाटर, स्वाद के अनुसार नमक और इसे हम अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद कुकर का ढक्कन दे देंगे और इसे हम लगभग तीन से चार विसल यानी कि तीन से चार सीटी आने तक पकाएँगे। जब तक ये पक रहा है ना, ग्रेवी की तैयारी करते हैं। दो प्याज कटे हुए मिक्सर जार में डाल दें और दो टमाटर। इसे बिना पानी के ढककर आपको पीस लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने प्याज टमाटर दोनों को अच्छे से पीस लिया और जितना हो सके टमाटर जितने लाल होना ज़्यादा अच्छा रहेगा। तीन से चार सीटी लग चुकी है, गैस को बंद कर लिया, प्रेशर निकल गया। अब ढक्कन को खोलेंगे और आप देख सकते हैं सारी चीज़ें खूब अच्छे से पक गई है। तो देखिए इस तरीके से हो जाए ना, तो चलिए अब matar ke chole बनाना शुरू करते हैं। तो अब फिर से मैंने गैस को ऑन कर लिया है और एक कढ़ाई रख दी है और इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच तेल। आप तेल की जगह पर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपको खाने में अच्छा लगता है तो। जैसे ही तेल गर्म हो जाए ना तो आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे और आधी चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट और इसे हम हल्का सा एक मिनट के लिए भून लेंगे। उसके बाद इसके अंदर ये जो प्याज टमाटर पीस के रखे थे वो डाल दें और इसे भी लगभग एक से दो मिनट तक अच्छे से भूनें। उसके बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ नमक स्वाद के अनुसार। नमक हमने पहले भी डाला था इसलिए अपने स्वाद के अनुसार डालना। इसी के साथ आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर और चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। यही चार मसाले हैं सादे जो हम रोज़ाना इस्तेमाल करते हैं सब्जी वगैरह में, और ये आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं जितने आपको पसंद हो। एक मिनट तक मसालों को भूनने के बाद इसके अंदर ये जो पकी हुई सारी चीज़ें थी ना, matar ke chole और प्याज टमाटर जो भी पका हुआ था कुकर में, पानी के साथ ही मैंने इसके अंदर डाल दिया है। मुझे पानी डालने की ज़रूरत नहीं है तो मैं नहीं डाल रही हूँ। अगर आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप एक गिलास पानी डाल सकते हैं। बस इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इस तरीके से मिक्स करने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ सबसे पहले आधी चम्मच गरम मसाला। अगर आप नहीं डालना चाहते तो कोई बात नहीं, मैंने इसके अंदर थोड़ा सा ही डाला है। अच्छे से मिला लेंगे और इसे खुला ही पकाना है लगभग छः से सात मिनट के लिए। बीच बीच में मिलाते रहना और इसे पका लेना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इस तरीके से बीच बीच में मिक्स भी करती जा रही हूँ और ये अच्छे से पक भी रहे हैं।
तो लगभग यहाँ पर ना छः से सात मिनट हो चुके हैं और ये बढ़िया से matar ke chole बनकर तैयार है। आप देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। अब इसे आप गर्मा गर्म चावल के साथ ले सकते हैं, आटे के कुलचे के साथ, नान के साथ या फिर रोटी के साथ, सबके साथ ये बहुत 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 ही बढ़िया लगते हैं। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना। और हाँ, यहाँ तक आए हो ना, सही सुन रहे हो, यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए thank you for watching.